हेलो, मेरा नाम उज्ज्वल आनंद जैन, आप देख रहे हैं Mechanical Sarthi। तो GEOGRAPHY की क्लास का हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, that is cycle on earth. देखिए क्या होता है, अर्थ में अलग-अलग साइकिल्स जनरेट होती हैं, ठीक है। एक्चुअली ये साइकिल जनरली प्रेशर डिफरेंस के कारण होती है। तो हम देखते हैं ये प्रेशर डिफरेंस कैसे होता है और उससे कैसे साइकिल जनरेट होती है, ठीक है। तो ये थोड़ा लॉजिकल है, तो ये आपको आसानी से समझ आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए ये अर्थ है, ठीक है, लग भी रहा है। <laughs> ये देखिए ये इक्वेटर है, दिस इज इक्वेटर। मैंने आपको पहले बता दिया है, ये ज़ीरो डिग्री लाइन को हम इक्वेटर बोलते हैं, ठीक है। ट्वेंटी थ्री एंड हाफ को, ये ट्वेंटी थ्री एंड हाफ जो लाइन है, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, इसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ऊपर वाले को कैंसर, नीचे वाले को Capricorn. Twenty three and half tropic of Capricorn, ये ऊपर वाले को sixty six and half Arctic circle, ये नीचे sixty six and half Antarctic circle. हम यही जनरली दो को क्यों लेते हैं, sixty six and half, twenty three and half, ये मैंने आपको बता दिए। ये है पोल, नॉर्थ पोल 90 डिग्री पे, यहाँ है साउथ पोल 90 डिग्री पे, सदर्न हेमिस्फीयर पे साउथ पोल। देखिए अब होता क्या है, देखिए जो सन है ना आपका, जो सन अर्थ है twenty three and half degree tilt. अब यहाँ से आपको समझ आया कि हम 23 ही क्यों लेते हैं। तो जो सन का मूवमेंट है ना, लाइट जो मारता है अर्थ पे, वो 23 and half tropic of Cancer से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच डायरेक्ट सनलाइट आती है। मीन्स जो सनलाइट आती है ना, वो यहाँ से यहाँ तक आती है सन की लाइट, अलग-अलग मोशन पे, ठीक है। Just okay, sorry sorry sorry, ये मैंने सिक्सटी सिक्स एंड हाफ पे कर दिया है, जस्ट अ सेकेंड।
ये इसके बीच रहती है। 23 and half and 23 and half के बीच ही जो सन का डायरेक्ट लाइट है वो इसी के बीच वेरी करता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं सब ट्रॉपिक रीजन। ठीक है, सब ट्रॉपिक रीजन। ये इक्वेटर हो गया, ऊपर 23 एंड हाफ ऊपर है पोल और नीचे है आपका सेम वैसे ही। तो देखिए ये जो डायग्राम है ना, अभी हम क्या मान रहे हैं, सन को, जो सन की डायरेक्ट रे है, सन है जो, उसकी डायरेक्ट रे पड़ रही है इक्वेटर पे, इसकी जो डायरेक्ट रे है इक्वेटर पड़ रही है, इक्वेटर, ठीक है, सन की डायरेक्ट रे इक्वेटर पे पड़ रही है। तो देखिए जहाँ हाई टेम्परेचर होता है, हाई टेम्परेचर पे प्रेशर लो होता है एयर का। कैसे? जो अगर आइडियल गैस इक्वेशन आप देखें एम आर टी, ठीक है, तो ठीक है, तो हाई टेम्परेचर पे जो होता है प्रेशर कम होता है। ओके जस्ट अ सेकेंड, देखिए जहाँ टेम्परेचर बढ़ेगा, जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होता जाएगा, वहाँ जो होगा आपका प्रेशर डिक्रीज होता जाएगा। जहाँ टेम्परेचर बढ़ता है वहाँ प्रेशर डिक्रीज होता है। क्या होता है, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है ना तो गैसेस जो होती है वो फैलने लगती है, एक्सपांड करने लगती है टेम्परेचर बढ़ने से। तो जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है गैसेस एक्सपांड करने लगती है, तो टेम्परेचर बढ़ने से डेंसिटी कम हो जाती है एयर की, तो जो उस पर बस जो प्रेशर लगता है वो कम हो जाता है। ठीक है, टेम्परेचर बढ़ने से गैसेस एक्सपांड होती है, उसके कारण प्रेशर कम लगता है। जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ प्रेशर कम होगा। ये क्लियर हो गया। तो इसके हिसाब से जो इक्वेटर है ये लो प्रेशर जोन होगा, ठीक है, उसके ऊपर हाई प्रेशर होगा, फिर ये लो प्रेशर, और पोल ठंडा होता है तो हाई प्रेशर। आप सिंपली ट्रिक से याद कर सकते हैं, इक्वेटर अगर लो है तो उसके ऊपर हाई, फिर लो, फिर हाई, ऐसा अल्टरनेट चलता है। तो अगर ये है तो यहाँ पे हाई प्रेशर, ये लो प्रेशर और ये वापस हाई प्रेशर। ठीक है, इक्वेटर पे सन होगा तो इक्वेटर पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वो लो प्रेशर जोन बनेगा, उसके ऊपर हाई, फिर लो, फिर हाई। ये आप ट्रिक से भी याद कर लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। अब देखिए जो भी जो एयर होती है, ठीक है, जो भी जो एयर होती है वो, वो आपकी high pressure to low pressure travel करती है। तो जो यहाँ की जो लेयर होगी एयर की, वो ऐसे यहाँ से यहाँ चलेगी, हाई प्रेशर से low pressure, high to low travel करेगी, ये ऐसी। सिमिलरली यहाँ की जो हाई होगी वो इक्वेटर की तरफ जाएगी, एक बार आप समझ गए तो आप फिर इसको कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। सिमिलरली जब ये यहाँ जाएगी, यहाँ पे भी हाई प्रेशर है तो यहाँ से ये इधर तरफ जाएगी लो प्रेशर की तरफ, ऐसे। यहाँ पे भी जो हाई प्रेशर है वो इधर लो, इस साइड भी जाएगी लो प्रेशर पे। यहाँ पे भी जो हाई प्रेशर है ये पोल हाई प्रेशर पे, तो यहाँ से ऐसी ही जाएगी। मैंने अलग-अलग कलर कर दिया ताकि आपको समझ आए कि कौन सी साइकिल को हम क्या बोल रहे हैं। फिर ये हाई प्रेशर से ये इधर तरफ जाएगी। क्लियर है? तो देखिए जो इसके बीच चल रही है, इसके बीच मीन्स सब ट्रॉपिक के बीच, जो ये सब ट्रॉपिक रीजन में जो चल रही है, किसके किसके बीच? इक्वेटर और सब ट्रॉपिक के बीच, ऊपर और नीचे दोनों तरफ, ऊपर भी और नीचे भी, इक्वेटर और ट्रॉपिक के बीच। तो इसको हम बोलते हैं, इसको बोलते हैं हेडली साइकिल। इसका नाम है हेडली साइकिल, ठीक है। अब जो सब ट्रॉपिक और, और पोलर, पोल के बीच है, जो सब ट्रॉपिक और सब पोलर के बीच है, इसको सब पोलर बोलते हैं, ठीक है। इसके बीच जो है इसको बोलते हैं हम फेरल साइकिल। मैं इसको अच्छे से लिखवाऊंगा अभी, आप सिर्फ समझिए। ये इसके बीच, ये दोनों फेरल साइकिल हैं। और जो सब पोल और पोल के बीच चलती हैं साइकिल, यहाँ से यहाँ तक, ये दोनों को हम बोलते हैं polar cycle, polar cycle, polar cycle, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के आसपास का रीजन होता है ना, एक्चुअली फिक्स्ड नहीं होता, ये प्लस माइनस फाइव डिग्री ऊपर नीचे होता है। तो इसको हम बोलते हैं, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है उसको हम बोलते हैं sub tropic, sub tropic low pressure, ये लो प्रेशर पे है, sorry sub tropic high pressure पे, my bad, just second, sub tropic is at high pressure, ये भी सब ट्रॉपिक होगा। 23 एंड हाफ को सब ट्रॉपिक बोलते हैं। और जो आर्कटिक और एंटार्क्टिक बोलते हैं उसको बोलते हैं सब पोलर, पोल के बीच, पोल से पहले सब पोलर, ये भी सब पोलर, ठीक है, सब पोलर। तो अब ये मैं इस डायग्राम से सिंप्लीफाई करके यहाँ लिख देता हूँ जो मेन पॉइंट है आपके लिए। सबसे पहले कौन सी, हेडली साइकिल, ये आपके लिए ज़्यादा मेन है, वो, वो समझाने के लिए था, पर आपको ये पता होना चाहिए कि हेडली साइकिल किसके किसके बीच चलती है। तो ये कहाँ पे चलती है, किसके बीच है, related to pressure belt between equator and sub tropic, sub tropical, इसके बीच ही चलती है। देखिए नदर्न हेमिस्फीयर में भी चलेगी, सदर्न हेमिस्फीयर में भी चलेगी, इसलिए हम इक्वेटर और सब ट्रॉपिक बोल रहे हैं, नदर्न सदर्न नहीं कर रहे हैं क्योंकि दोनों में चलेगी ये। अगली जो साइकिल है हेडली साइकिल के बाद वह फेरल, फेरल साइकिल, ये किन किन के बीच चलेगी, ये किसके related to pressure belt between, अब ये किसके बीच चलेगी, सब ट्रॉपिक एंड सब पोलर। ठीक है, अब जो अगला है वो है पोलर साइकिल, ये तो दिख ही रही है किसके किसके बीच चलेगी, related to pressure belt between, ये तो सब पोलर एंड पोल। आपको जो भी ये मैंने कथा बताई है इसमें आपको ये तीन चीज़ एटलीस्ट याद होनी चाहिए, हेडली, फेरल और पोलर। पोलर को तो नाम ही सही समझ आएगा कि पोल सब पोल के बीच है। फेरल आएगा किसके किसके बीच, सब पोल सब ट्रॉपिक। हेड से याद रखना सेंटर, सेंटर, सेंटर मतलब इक्वेटर और जस्ट उसके ऊपर, इक्वेटर के ऊपर क्या सब ट्रॉपिक, तो इक्वेटर और सब ट्रॉपिक के बीच हेड है। क्लियर है? अब एक इंपॉर्टेंट टर्म आता है यहाँ पे I T C Z, जिसका फुल फॉर्म है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन।
ये क्या खासियत है ये, तो ये याद रखिएगा, ये है it is found in 0 degree to 5 degree in both hemisphere. मतलब क्या है, ये क्या इसकी खासियत है हेमिस्फीयर में। यहाँ एक खासी चीज़ होती है, मैं वो अभी आपको बताने वाला हूँ। देखिए एक दो डायग्राम मैं बता रहा हूँ, दो चीज़ें मुझे समझानी है यहाँ पे आपको, मैं वो बता देता हूँ। सबसे पहली ये इक्वेटर है 0 डिग्री, लगभग 30 डिग्री और लगभग 60 डिग्री। ये अप्रॉक्सीमेट हम लेते हैं वैल्यू 30 डिग्री 60 डिग्री, ठीक है, ओके। तो ये जो, ये जो जोन है 30 से 30 के बीच का, 30 से 30, इसको हम बोलते हैं ट्रॉपिकल जोन। इसको बोलते हैं हम ऊपर और नीचे दोनों टेम्परेट, ठीक है। और ये 90 है, ये 90 है, तो 30 और 90 के बीच ऊपर और नीचे दोनों, हाँ, कोल्ड जोन। तो ये तीन जोन है। यहाँ पे ये एक नई चीज़ है जो मुझे आपको बतानी थी कि ट्रॉपिक रीजन है बीच का, उसके ऊपर का जो रीजन है टेम्परेट जोन है, उसके ऊपर कोल्ड जोन है। ऐसा दोनों ही, दोनों हेमिस्फीयर में होता है। जो नॉर्थ में फॉलो हो रहा है सेम वो साउथ में फॉलो होता है, ठीक है। ये एक चीज़ हो गई। अब ये जो आई सी टी जेड है ना, ये क्या खास चीज़ है, मैं यहाँ पे आपको वो बता देता हूँ। देखिए क्या है, ये इक्वेटर है, मान लीजिए दिस इज इक्वेटर, तो ये 0 डिग्री इक्वेटर है। तो जो I T C Z की मैं, आई सी टी जेड की मैं बात कर रहा हूँ ना, तो एक्चुअल में ये एक जोन होता है ऐसा, ये 5 डिग्री नदर्न हेमिस्फीयर में, 5 डिग्री सदर्न हेमिस्फीयर पे। तो ये 0 टू 5 और 0 टू 5 जो बोथ the sphere है ना, ये यही जोन की बात कर रहा है। इसी को कहा गया है आई सी टी जेड, ये ही है I C T Z, sorry I T C Z, Inter tropical convergence zone. अब इसको हम अलग से क्यों देख रहे हैं, ये I T C Z को, कन्वर्जन जोन को हम क्यों देख रहे हैं, देखिए होता क्या है यहाँ पे। अब वो आप इस टॉपिक का अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो जब सन बीच में होगा ना, तो ये I T C Z जो है ना, ये, ये वही इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट बन जाएगा। क्या होगा क्या, ये इसी बेल्ट पे इक्वेटोरियल इक्वेटर के पास जो लो प्रेशर बेल्ट बनेगी। अभी हमने देखा कि सन यहाँ पे है, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो इक्वेटर पे लो प्रेशर है, तो यही वही है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट उसी का है ये आगे एक्सटेंशन, आगे वही हम इसको फर्दर ऐड कर रहे हैं, कोई नई चीज़ नहीं है ये। तो यहाँ क्या होता है देखो, this belt present between 0 to 5 degree in both hemisphere. यहाँ पे एक खासियत क्या है कि नो विंड प्रेजेंट, अभी वो मैं बताने वाला हूँ क्यों नो विंड प्रेजेंट, यहाँ पे कोई विंड नहीं होती, तो इसलिए इसको कहा जाता है called doldrum region. Doldrum region क्योंकि विंड यहाँ पे नहीं आती तो इस डॉल ड्रम होता है मतलब शांत, डॉल ड्रम रीजन का मतलब होता है शांत रीजन है ये। इसको कहा जाता है every day rainfall region, rainfall zone, also called four o'clock rainfall zone. ये सब इंपॉर्टेंट है। देखो होता क्या है यहाँ पे, आप समझो। देखो विंड मतलब क्या होता है पहले वो समझिए। विंड मतलब ना, आप समझना, विंड मतलब एयर का फ्लो नहीं होता सिर्फ, विंड मतलब होता है horizontal flow of air stream. Wind मतलब होता है हॉरिजॉन्टल, ये हॉरिजॉन्टल होता है wind, horizontal air stream flow को बोला जाता है, स्ट्रीम फ्लो। अब होता क्या है इक्वेटर के पास खासियत देखिए, ये जोन क्यों बना, मान लीजिए ये ये इक्वेटर है ज़ीरो डिग्री। अब मैं साइड से बता रहा हूँ, देखिए। ये इक्वेटर है लो प्रेशर साइड से, ये सब ट्रॉपिक हाई प्रेशर, ये भी है हाई प्रेशर। अब होता क्या है, ये जो एयर आती है यहाँ से, ये आते आते से उठ जाती है। सिमिलरली आते आते ऐसे उठ गई एयर, तो यहाँ क्रिएट हो गया एक वैक्यूम एरिया, क्योंकि ये जो एरिया है ना, ये इक्वेटर पे जो आती है ऊपर और नीचे से, ये नॉर्थ पोल से आ रही है, मतलब नदर्न हेमिस्फीयर से, ये सदर्न हेमिस्फीयर से आ रही है, सदर्न हेमिस्फीयर। मैं बताना क्या चाह रहा हूँ आप वो समझिए पहले। तो दोनों जो एयर आती है ना, वो इस तरह से उड़ जाती हैं इक्वेटर के आसपास। जो इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट इसीलिए क्रिएट होती है क्योंकि जब ऊपर उठती है तो नीचे क्रिएट हो जाता है वैक्यूम, तो इस कारण से ही इसका ये नाम पड़ा है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे विंड फ्लो नहीं होती, vertical movement of air is not wind, wind होती है हॉरिजॉन्टल, आप ये समझिए। इसलिए इसको बोलते हैं डॉल ड्रम, क्योंकि यहाँ कोई विंड का मोशन नहीं मिलता। तो जो अफ्रीका के कॉन्टिनेंट है ना, अफ्रीका एक ऐसी कॉन्टिनेंट है जो तीनों चीज़ को कट करती है। तो अफ्रीका के जो इक्वेटर के आसपास जितने भी शहर है ना, या जितने भी कंट्री हैं, वहाँ ये प्रॉब्लम बहुत आती है, वहाँ दलदल दलदल की इशू आती है। ये भी एक रीजन है कि अफ्रीकन की जो जनरली जेनेटिक्स है वो हाइट ज़्यादा होती है, क्योंकि उनको ऐसे हार्श एटमॉस्फेयर में रहना पड़ता है। यूरोपियन जो है वो जनरली कोल्ड हैं, तो सनलाइट कम है, तो इसलिए वो गोरे दिखते हैं, क्योंकि मेलेनिन की क्वांटिटी उनके में चेंज हो जाती है, क्योंकि सनलाइट उनको उतनी फ्रिक्वेंट मिलती नहीं है, तो इसलिए वो गोरे हैं। एशियन अगर आप देखेंगे जो बेल्ट के पास है, इक्वेटर के पास है, वो थोड़े डार्क कलर मिलेंगे, क्योंकि सनलाइट ज़्यादा मिलती है इक्वेटर के आसपास, तो इसलिए उन, उनका जो स्किन का कलर होगा थोड़ा डार्क मिलेगा। ये बायोलॉजी है, ठीक है। लोगों ने इसको रेसिज्म बना दिया है, but actually technology technical term पर जाएँगे तो ये ह्यूमन के अच्छे होने के लिए उनकी अलग अलग कलर उनको मिले हैं, ठीक है। चलिए ये टॉपिक हो गया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कोलियो कोरियोलिस, कोरियोलिस फोर्स। सिंपल है ये, कोरियोलिस फोर्स। मैं इसका ज़्यादा नहीं लिखाने वाला थ्योरी, आपको सिर्फ एक ट्रिक बताऊंगा आपको, तो इसको आपको लगाना आ जाएगा। सिंपल क्या ट्रिक है मैं वो बात बता देता हूँ। ये इक्वेटर है, ये अर्थ है सॉरी, ये, ये नदर्न हेमिस्फीयर, ये सदर्न हेमिस्फीयर।
ये नदर्न हेमिस्फीयर है, सदर्न हेमिस्फीयर, तो ये तो अगर एयर जो है अगर नॉर्थ की तरफ जा रही है, मतलब नदर्न हेमिस्फीयर में ऐसे ऊपर जा रही है, तो वो अपने राइट की तरफ मुड़ जाएगी, मतलब कैसी, ऐसी। अगर ऊपर जा रही है मतलब एयर अगर नॉर्थ हेमिस्फीयर में ट्रैवल कर रही है तो वो अपनी राइट की तरफ मुड़ जाएगी, चाहे ऊपर से नीचे आ रही हो या नीचे से ऊपर आ रही हो। लॉजिक समझो आप। नॉर्थ हेमिस्फीयर पे कोई भी स्ट्रीम सीधी नहीं फ्लो होती, कोरियोलिस घूमने के कारण वो अपना एंगल पे चेंज हो जाती है, तो वो नॉर्थ हेमिस्फीयर में वो अपने राइट साइड मुड़ेगी, चाहे वो इक्वेटर से पोल की तरफ जा रही हो या पोल से इक्वेटर की जा रही हो, वो अपने राइट मुड़ेगी, अपने राइट मुड़ेगी। सिमिलरली यहाँ पे वो सदर्न हेमिस्फीयर में वो लेफ्ट मुड़ेगी, तो नॉर्थ में राइट, सदर्न में लेफ्ट। तो ये याद रखना, कोरियोलिस फोर्स ऐसा सी लगता है, सी जैसा, सी से कोरियोलिस, सी से उसका डायरेक्शन। तो नॉर्थ में आपको सिंपली, अब इतना तो इंजीनियर है, तो नॉर्थ साउथ, तो ये नॉर्थ में आपका राइट हो गया और साउथ में लेफ्ट दिख रहा है, तो लेफ्ट की तरफ मुड़ रही है। तो कोरियोलिस का यही मेन कॉन्सेप्ट था। और मैं अगर और ये कोरियोलिस को फर्दर एक्सप्लेन करूं तो ये मिनिमम एट इक्वेटर, वो दिख ही रहा होगा आपको, पोल में जाते जाते वो ज़्यादा मुड़ जाएगा, इक्वेटर से अगर पोल की तरफ जा रहा है तो वो ज़्यादा मूव करता जाएगा, ठीक है। Minimum at equator and maximum at pole, ये क्लियर हो गया आपका, ठीक है। ये दिया किसने था? ये फेरल ने दिया था। Ferrel give right and left hand rule. Right कहाँ लगेगा? नदर्न हेमिस्फीयर पे, नदर्न हेमिस्फीयर पे, और ये सदर्न हेमि-, लेफ्ट लगेगा सदर्न हेमिस्फीयर पे। सिंपली कोरियोलिस क्यों लगता है? Coriolis force applied due to rotation of earth, earth के रोटेशन के कारण, due to rotation of earth, earth के रोटेशन के कारण ही कोरियोलिस लगता है। और कैसा लगता है वो फेरल ने बताया, सी लगाना है आपको, सी से कोरियोलिस, तो सी बना देना है, नॉर्थ हेमिस्फीयर में दिख जाएगा कि राइट में स्ट्रीम उड़ेगी, सदर्न हेमिस्फीयर में, मैं हेमिस्फीयर की बात कर रहा हूँ एग्जैक्टली, हमेशा इक्वेटर तो पोल ही नहीं जाती। अगर आपने नोटिस किया होगा तो पोल टू सब पोलर भी आती है, क्योंकि pole at high, high pressure होता है। आगे हम इसको भी पढ़ेंगे जब हम विंड्स के बारे में पढ़ेंगे, पर आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए क्योंकि यहाँ हमने थ्योरी पढ़ ली है इसकी, ठीक है। तो इसके बाद अब हम, हम जो है टाइप्स ऑफ विंड पढ़ने वाले हैं, विंड के प्रकार पढ़ेंगे।
और उसके डिफरेंट टाइप्स पढ़ने वाले हैं, और फिर साइक्लोन के बारे में पढ़ने वाले हैं, और कुछ साइक्लोन से जो रिसेंट करंट अफेयर है, रिसेंटली जो साइक्लोन्स हुए हैं इंपॉर्टेंट 2023 के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट किस कंट्री ने नाम दिए, ये हमको हम पढ़ लेंगे। तो वो आपका टॉपिक लास्ट, ये दो टॉपिक बचेगा, उसके बाद आपका अर्थ का पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, GEOGRAPHY का एक बहुत अच्छा पार्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा बहुत अच्छे से। इसके बाद हम पढ़ेंगे इंडियन GEOGRAPHY, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक आप लोग अच्छे से तैयारी करिए। Okay, all the best.